Hello my dear friends, this is Priya and welcome to JRJuniors. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे. So, आज का lecture है हमारा 4th Standard के लिए Max का lecture video. Okay? So, आज हम पढ़ने वाले हैं हमारा 1st chapter जो की है Geometrical Figure. जिसका ये क्या है lecture number 2 और इसका lecture number 1 upload किया गया है. आप लोग अच्छी तरह से जाके उसे देखिए, समझेए and then फिर ये वीडियो देखेंगे आप लोग, तो आप लोग को अच्छी तरह से ये पूरा topic clear हो जाएगा. Okay? So, start करते हैं. आज हम जानेंगे circle के अंदर की parts के बारे में, उसमें और क्या-क्या होती है, उसमें quartz होते हैं, diameter होते हैं, radius होता है, center के इस तरह से हम find कर सकते हैं, radius के इस तरह से find कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें अभी हम समझने वाले हैं. Okay? So, चलो. सबसे पहले हमें एक circle draw करना है, उसमें हम देखेंगे कि उसका center क्या है? आप लोगों के घर पे protector होगा, अगर आप लोग use नहीं करते होगे, आपके बड़े भाई बैन के पास होगा, आप उनसे ले सकते हैं, एक बार try करो कि आप find out करना खुद से कि उसका center क्या है? तो इस point को, जो middle जो होता है point, उसको क्या बोलते हैं? हम center of the circle, ठीके? यह क्या है? center of the circle, इसे हम खुद से ऐसे ही तुक्का मार के कोई random से हम circle बना लेंगे, और उसके अंदर direct कोई भी किसी भी जगे पे हम कोई भी dot draw कर लेंगे, तो वो center नहीं होता है, आप लोग को direct wrong दे किया जाएगा और उसके पूरे marks कर जाएंगे आप लोग के, ठीक है? तो आपको proper अच्छी तरह से scale का protector का use करके ही आप लोगों को find out करना है center, ठीक है? center point इस तरह से आपको find out करना है, then देखते हैं हम cord, cord क्या होता है? cord वो होता है जो center के अंदर में आप लोगों को किसी भी center को छोड़के, आपको किसी भी side में tool, इस तरह से आपको line draw किया हुआ रहेगा, तो आप इसको क्या बोल सकते हैं? cord बोल सकते हैं, okay? क्या बोल सकते हैं? cord बोल सकते हैं, जो कि center को touch नहीं हुआ है, ठीक है? ये कितना भी आपको दिया हो सकता है, and इसका name कुछ तरह से A, B, C, D, A, B, C, D, इस तरह से कुछ इसके name दिये रहेंगे, और आपको बोला रहेगा कि इसमें से cord कौन से है, ठीक है? तो इसमें से cord आप किस तरह से find out करेंगे? इसमें cord है, A, B, and C, D, ये क्या है? इसके cord है, जो कि center को touch नहीं होते, वो कोई भी side में किसी भी तरफ से रह सकता है, ओके? ये हो गया हमारा second, and then हम सीखने वाले हैं diameter, diameter क्या होता है? diameter होता है, radius का double, ठीक है? radius का double, radius क्या होता है? diameter का half होता है, ठीक है? अगर कोई भी line center से half में draw रहेगा, तो वो क्या हो जाएगा? हमारा radius हो जाएगा, ठीक है? क्या हो जाएगा हमारा radius हो सकता है, radius हो जाएगा, तो ये half ही होता है, center से किसी भी एक side पर ये draw किया हो रहेगा, and आपको पूछेंगे कि इस में से आपको radius बताना है, ठीक है? इस में से आपको radius find out करना है, तो आप इसको naming दे सकते हैं, खुद radius है ठीक है? तो ये किसी भी तरफ से हो सकता है, अब जरूरी नहीं है कि यहीं पर होगा, यह इसके बजाएں यहाँ भी हो सकता है या फिर यहां भी हो सकता है, तो यह क्या हो जाएगा? यह फिर भी radius ही रहेगा, उकिए? उसके बाद, radius के बाद क्या है हमारा diameter diameter क्या होता है radius जो होता है radius का double क्या होता है हमारा diameter होता है एक straight line जो center से गया हुआ हो proper center से गया हो वो हमारा diameter हो जाएगा जो कि इस तरह से draw करते हैं ठीक है इसे ध्यान में रखना है आपको exam में किस तरह से question पुछा जा सकता है आपको एक circle draw करके देंगे और उसके अंदर ये चारो चीजे दी हुई रहेगी और आपको find करने के लिए बोलेंगे कि आप इन में से हर चीज का name अलग-अलग करके लिखो ठीक है तो देखो देखो मैं किस तरह से बता रहे हूँ आप लोगों को जैसे ये हो गया हमारा center ओके उसके बाद ये क्या है हमारा chord ये मैंने chord draw कर दिया उसके बाद यहां से मैंने एक radius draw कर दिया और यही radius हमारा क्या बन जाएगा diameter इधर से मैंने इसको full कर दिया तो ये क्या हमारा diameter बन गया अब इसमें से आपको find करने के लिए बोलेंगे मैं यहां पर name डाल देती हूँ ये O हमारा center है and A and B okay, C तो अब इसमें से आप कैसे find out करेंगे कि आपको chord find out करना है तो इसमें से आपको chord कहां पर दिख रहा है जो कि centers को देख सकते हैं, तो किस तरह से लिखोगे आप chord equals to C and B, ठीक है उसके बाद आपको यहां पर बताएंगे कि कितने radius है यहां पर आपको radius का name लिखना है, तो किस तरह से आप लिखेंगे radius का name, radius मैं R लिखती हूँ and radius कौन-कौन से radius बन सकते हैं यहां पर C and O A O भी हमारा एक radius है and O B भी हमारा एक radius है ठीक है, तो यहां कैसे लिखेंगे हम A O कौमा O B यह क्या है हमारे two radius है, ओके अब इसके बाद diameter कैसे find out करेंगे हम diameter क्या होता है diameter क्या होता है, radius का full होता है, तो यहां पर क्या हो जाएगा हमारा diameter कौन से diameter है यहां पर A, B यह क्या है हमारा diameter है, आपको इस तरह से कोई भी question पूछा जा सकता है, ठीक है, तो I hope कि आप लोग को यह अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा